एक बच्चे को रचना क्रम यानी पैटर्न समझाने के लिए आप प्राकृतिक सामग्रियों का उपयोग कर सकते हैं। आप बच्चे के सामने दोहराए जाने वाले क्रम में वस्तुओं को रख सकते हैं, जैसे कि छड़ी, पत्ती, छड़ी, पत्ती, छड़ी। फिर आप पूछ सकते हैं, आगे क्या आता है? और बच्चा एक पत्ता रख सकता है। आप विभिन्न वस्तुओं का उपयोग करने का प्रयास कर सकते हैं, जैसे कि पत्ती, पत्थर, पत्ती, पत्थर, पत्ती या पत्थर, छड़ी, पत्थर, छड़ी। रचना क्रम या पैटर्न के बोध से बच्चे को अंदाज़ा लगाने की क्षमता विकसित हो सकती है।